बिल्ली का रास्ता काटना भी हो सकता है शुभ। हमेशा बिल्ली अशुभ नहीं होती है। तो आज इस वीडियो में जानेंगे कि बिल्ली के कौन से संकेत अशुभ होते हैं और कौन से संकेत शुभ होते हैं। साथ ही जानेंगे अगर बिल्ली रास्ता काट ले तो क्या उपाय करने चाहिए। बने रहना वीडियो में लास्ट तक दोस्तों। आधी अधूरी जानकारी हमेशा हानि ही पहुंचाती है, इसीलिए पूरी जानकारी जरूर सुनना चाहिए। आइए जानते हैं कुछ अच्छे या बुरे संकेतों के बारे में। माना जाता है कि बिल्ली को पूर्वानुमान हो जाता है कि भविष्य में कुछ बुरा घटित होने वाला है। ऐसे में वह आपको किसी न किसी तरह संकेत देती है। आमतौर पर अगर कोई बिल्ली रास्ता काट जाती है तो हम कुछ देर के लिए रुक जाते हैं। जानिए बिल्ली का दिखना कब अच्छा और कब बुरा माना जाता है। घर से बाहर निकलते ही अगर रास्ते में कोई बिल्ली रास्ता काट जाती है तो थोड़ी देर रुक जाते हैं या फिर किसी दूसरे के निकलने के बाद जाते हैं। बिल्ली के रास्ता काटते ही दिमाग में गलत गलत ख्याल आने लगते हैं। बिल्ली का रास्ता काटना, बिल्ली का रोना, बिल्ली का घर के आसपास मरना तक अशुभ मानते हैं। माना जाता है कि ये भविष्य में कुछ बुरा होने का संकेत है। आमतौर पर जब बिल्ली रास्ता काटती है तो मानते हैं कि कुछ अशुभ होने वाला है, या फिर बिल्ली रोती है तो मानते हैं कि किसी की मृत्यु का समाचार मिल सकता है। लेकिन क्या वास्तव में बिल्ली हमेशा अशुभ संकेत देती है? आइए जानते हैं कि बिल्ली का आना कब मानते हैं शुभ। आखिर बिल्ली का रास्ता काटना क्यों मानते हैं अशुभ? शास्त्रों के अनुसार बिल्ली को राहु का वाहन माना जाता है। राहु को मायावी और छाया ग्रह माना जाता है। ऐसे में अगर किसी की कुंडली में राहु दोष है तो व्यक्ति को शारीरिक, मानसिक से लेकर आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसके साथ ही किसी दुर्घटना का शिकार भी हो सकते हैं। इसी कारण राहु की सवारी होने के कारण बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ मानते हैं, क्योंकि यह किसी दुर्घटना का कारण भी बन सकती है। बिल्ली का रास्ता काटना कब होता है अशुभ? शास्त्रों के अनुसार जब आप कहीं बाहर जा रहे हैं और बिल्ली बाएं से दाएं की ओर जाते हुए रास्ता काट दें तो यह अशुभ माना जाता है। कहा जाता है कि जिस भी काम के लिए आप जा रहे हो वह काम पूर्ण नहीं होगा, उस काम में आपको सफलता नहीं मिलेगी। अगर बिल्ली दक्षिण दिशा की ओर रो रही है तो भी अशुभ माना जाता है। इसको लेकर मान्यता है कि कोई अशुभ समाचार मिल सकता है। अगर बिल्ली आपस में लड़ती है तो यह भी अशुभ संकेत है। इसका मतलब है कि भविष्य में धन हानि हो सकती है या फिर किसी के साथ वाद विवाद हो सकता है। कब बिल्ली हो सकती है शुभ? शास्त्रों के अनुसार दिशा का फेर होने पर बिल्ली शुभ भी साबित हो सकती है। अगर बिल्ली दाईं से बाईं ओर जा रही है तो इसे बेहद शुभ माना जाता है।
माना जाता है कि अगर बिल्ली दिवाली की रात घर में आए जाएं तो मां लक्ष्मी का आगमन माना जाता है। इसका मतलब है कि आपको धन लाभ हो सकता है। अगर आपके घर में बिल्ली बच्चे को जन्म देती है तो यह भी काफी शुभ माना जाता है। अगर घर में बिल्ली आकर चुपचाप दूध पी जाएं तो इसे भी शुभ संकेत माना जाता है। अगर आप किसी शुभ काम के लिए जा रहे हैं और बिल्ली मुंह में मांस का टुकड़ा दबाए हुए दिख जाएं तो भगवान की असीम कृपा प्राप्त होती है। अगर बिल्ली रास्ता काट लें तो ये उपाय करें। नंबर एक, अगर आप किसी काम से बाहर जा रहे हैं और बिल्ली आपका रास्ता काट लें तो आप अपने इष्ट देव या हनुमान जी को प्रणाम करें और उसके बाद आगे बढ़ें। नंबर दो, शकुन शास्त्र के मुताबिक अगर बिल्ली रास्ता काट लें तो सूर्य नमस्कार करें और अपनी यात्रा शुरू करें। कहा जाता है ऐसा करने से यह दोष खत्म हो जाता है। नंबर तीन, jyotish Shastra के अनुसार बिल्ली को राहु की सवारी माना जाता है, इसीलिए बिल्ली रास्ता काट जाए तो राम राहवे नम मंत्र बोलकर भी आप उस रास्ते पर आगे निकल सकते हैं। इससे आपकी यात्रा में कोई बाधा नहीं होगी। क्या आप जानते हैं कि पालतू बिल्ली के अचानक घर छोड़कर चले जाने से आपको नुकसान हो सकता है? पालतू बिल्ली का घर छोड़कर जाना भविष्य में घटने वाली किसी अशुभ घटना का संकेत हो सकता है। हालांकि अगर कोई बिल्ली बाहर से आपके घर में बार-बार आती है तो वह अशुभ माना जाता है। जिस भी घर में बिल्ली बिना किसी कारण से आती जाती रहती है, उस घर के सदस्यों का स्वास्थ्य अक्सर खराब ही रहता है। अगर आपके घर में अचानक ही बिल्लियां आने लगी हैं तो ये घर में आने वाली समस्या का इशारा है। साथ ही घर के मालिक को भी मानसिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है। खाना खाते समय अगर बिल्ली आपको देखने लगे तो भविष्य में कष्ट आने के संकेत होते हैं। अगर किसी जगह कोई घटना होने वाली होती है तो बिल्ली को पहले ही आभास हो जाता है और वह वहां से चली जाती है। अगर आपको कोई अशुभ संकेत मिलते हैं तो इससे बचाव के लिए घर में भगवान सत्यनारायण जी की पूजा या हवन करवाना चाहिए। मान्यता के अनुसार यदि आपके घर में बिल्ली बच्चों को जन्म देती है तो यह घर के मुखिया के लिए अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि कुछ ही महीनों के अंदर ही घर के सदस्यों की तरक्की होती है और उन्हें हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होती है। घर में बिल्ली के बच्चों का जन्म होने से घर में नकारात्मक शक्तियां भी प्रवेश नहीं कर पाती। और पौराणिक मान्यताओं के अनुसार यदि अचानक आपके घर में काली बिल्ली आ जाए और वह रोने लगे तो यह शुभ संकेत नहीं माना जाता। काली बिल्ली का रोना किसी अप्रिय घटना या अशुभ समाचार का संकेत माना जाता है। vastuShastra के अनुसार यदि आपके घर में अचानक गोल्डन कलर की बिल्ली आ जाए तो इसे बेहद शुभ माना जाता है। मान्यता है कि यह बिल्ली आपके लिए सौभाग्य लाती है।
गोल्डन रंग की बिल्ली का अचानक घर में आना धन के अन्य मार्ग खोलने का संकेत देती है। साथ ही इसके आने से आपके लंबित काम भी पूरे हो जाते हैं, अटका धन प्राप्त होता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।